हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने YouTube channel PS classes पर। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोग जान चुके हैं कि हमने अपने इस चैनल पर क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का पहला लेसन स्टार्ट कर दिया है, जिसका नाम है Vaidhut aavesh tatha kshetra. इंग्लिश में बोलें तो Electric charge and field. तो बच्चों, आपको हम बताते चलें कि हमने इस लेसन के दो वीडियो लेक्चर आप लोगों के लिए पहले ही प्रोवाइड करा दिए हैं। तो आज का ये इस लेसन का तीसरा लेक्चर है बेटा, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में बेटा हम पढ़ेंगे आवेशन की विधियाँ। आवेशन की विधियाँ का मीनिंग मैं आपको और अच्छा डिटेल में समझाता हूँ बेटा। आज के वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि हम किसी अनावेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु को किस प्रकार आवेशित कर सकते हैं, ठीक है। यानी अगर कोई आपके पास अनचार्ज बॉडी है, जिसके पास चार्ज नहीं है बेटा, ठीक है, हम उसको चार्ज कैसे दे सकते हैं, अर्थात उसको हम किस प्रकार चार्ज कर सकते हैं। तो वीडियो लेक्चर बेटा पूरा देखें और आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा कि किस प्रकार हम किसी वस्तु को चार्ज करते हैं, अर्थात उसको हम आवेशित करते हैं स्टूडेंट, ठीक है। तो देखिए, आपको बताता चलूँ बेटा कि आवेशन की तीन विधियां हैं बेटा। आवेशन की जो मुख्य विधियां हैं वो तीन विधियां हैं, ठीक है। यानी कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर हम किसी वस्तु को चार्ज करना चाहते हैं तो हम मेनली तीन विधियों का यूज करते हैं। तो पहली विधि जो रहेगी बेटा आपकी है घर्षण द्वारा आवेशन, ठीक है। दूसरी विधि हम पढ़ेंगे बेटा चालन द्वारा आवेशन, और तीसरी विधि रहेगी बेटा मोस्ट इंपोर्टेंट विधि है वो प्रेरण द्वारा आवेशन, ठीक है। तो देखिए स्क्रीन पर देखिए मैं लिखा है बेटा, आज का लेक्चर रहेगा अपना आवेशन की विधियां, मेथड ऑफ Charging. यानी आवेशन की मुख्य बेटा तीन विधियां हैं, जैसे कि मैं आपको बता रहा था, ठीक है। पहली विधि क्या है बेटा, घर्षण द्वारा आवेशन। देखिए डेफिनेशन को पढ़ने से पहले, इसकी परिभाषा को पढ़ने से पहले बेटा मैं इसके बारे में आपको थोड़ा रियल में फील कराऊं कि मैं आपसे इसको मैं क्या समझाने वाला हूं, ठीक है। तो देखिए बच्चों, आप लोग जानते हैं, ठीक है, प्रत्येक पदार्थ प्रत्येक पदार्थ लाखों करोड़ों यानी मिलियंस एटम से मिलकर के बना होता है, ये बात आप मानते हैं। यानी प्रत्येक पदार्थ लाखों करोड़ों या मिलियंस एटम यानी परमाणु से मिलकर बना होता है, ठीक है। और हर परमाणु के सेंटर में यानी हर परमाणु के केंद्र में क्या होता है, एक नाभिक होता है, बात समझ में आ रही होगी। और नाभिक में क्या होता है बेटा, नाभिक के अंदर रहते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। और जो उसके इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों ओर क्या बेटा अपनी स्थायी कक्षा में घूमते रहते हैं। देखिए मैं क्या कहने का समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, मैं आपको स्क्रीन पर दिखाने का प्रयास करता हूँ। देखिए स्टैंड में कह रहा हूँ कि अगर मैं किसी परमाणु की बात करूँ यानी एटम की बात करूँ, ठीक है, तो मान लीजिए मैं किसी एटम की बात कर रहा हूँ, मान लीजिए कोई एटम है, ठीक है। अब आप जानते हैं कि हर एटम के सेंटर में क्या होता है, एक न्यूक्लियस होता है, नाभिक होता है, ठीक है। और हर नाभिक के हर नाभिक में क्या होते हैं बेटा? प्रोटॉन्स होते हैं और नंबर ऑफ क्या होते हैं बेटा? न्यूट्रॉन्स होते हैं। बात समझ में आई? लेकिन यहाँ पर समझने लायक बात बेटा ये है कि ये जो प्रोटॉन्स हैं, ठीक है, इन पर चार्ज होता है, यानी ये आवेशित कण है कौन? प्रोटॉन, जबकि जो न्यूट्रॉन है इस पर कोई चार्ज नहीं होता है, ठीक है। अच्छा, तो इन प्रोटॉनों का जो चार्ज है, ठीक है, वही क्या रहता है? नाभिक की सतह पर फैला रहता है, ठीक है। बात समझ में आ रही होगी मेरी कि नाभिक के अंदर दो प्रकार के पार्टिकल्स पाए जाते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स। तो न्यूट्रॉन्स क्या होता है? न्यूट्रल होता है, उस पर कोई चार्ज नहीं होता, लेकिन प्रोटॉन पर चार्ज होता है, ठीक है, और वो पॉजिटिव चार्ज होता है और वही पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस के चारों ओर फैला रहता है, ठीक है। अच्छा, अब जो बात करते हैं इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं बेटा, इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर जो इसके सेल होते हैं, यानी जो कक्षाएं होती हैं स्टूडेंट, ठीक है, वो इसके चारों ओर के बेटा घूमते रहते हैं इसकी विभिन्न कक्षाओं में, ठीक है। मान लीजिए मैं इलेक्ट्रॉन का सिंबल ये दिखा रहा हूँ, तो इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है वो निगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पर क्या कौन सा चार्ज होता है बेटा? वो निगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, पहली कक्षा में दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, मैंने दो ही बनाए, ठीक है। बात समझ में आ रही होगी आपको। एक बार आपको मैं बताता चलूँ कि किसी परमाणु के अंदर, किसी भी परमाणु के अंदर जितने प्रोटॉन्स होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, यानी परमाणु पूर्ण रूप से उदासीन होता है, ठीक है। कहने का मतलब मेरा ये है कि आप यहाँ पे बहुत सारे प्लस देख रहे हैं, बात समझ में आ रही है। तो जितने इसके अंदर प्लस होंगे उतने ही उसके अंदर क्या होंगे? माइनस। माइनस का मतलब उतने ही इसके अंदर क्या होंगे? इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है। जितने प्रोटॉन्स होंगे, ठीक है, उतने ही क्या होंगे? इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो एक प्रोटॉन पर जो चार्ज होता है बेटा, एक प्रोटॉन पर जो चार्ज होता है आप जानते हैं वो होता है प्लस का one point six into ten की पावर माइनस के नाइनटीन कूलम होता है, ठीक है। जबकि हम बात करें एक इलेक्ट्रॉन्स की, तो एक इलेक्ट्रॉन्स पर जो चार्ज होता है माइनस के one point six into ten की पावर माइनस के नाइनटीन कूलम होता है। तो स्टूडेंट आप लोगों ने देखा कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पर चार्ज तो सेम है, बिल्कुल बराबर है, लेकिन इसका नेचर अलग अलग है, ठीक है। प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है। तो मैं आपको बताता कि इस एटम के अंदर जितने प्रोटॉन्स होंगे, जितने प्रोटॉन्स होंगे इस ना, इस नाभिक के अंदर जितने प्रोटॉन्स होंगे तो ठीक उतनी ही मात्रा में इलेक्ट्रॉन्स इसकी कक्षाओं में चक्कर लगा रहे होंगे। यानी कहने का मतलब है इस नाभिक पर जो नेट आवेश होगा वो शून्य होगा, अर्थात नाभिक क्या होगा? पूर्ण रूप से उदासीन होगा। बात समझ में आई? क्योंकि नाभिक के अंदर जितने प्रोटॉन्स होते हैं, ठीक है, उतने ही उसके चारों के ओर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। बात समझ में आ रही है? और इलेक्ट्रॉन अगर 10 इलेक्ट्रॉन, सॉरी मान लीजिए 10 प्रोटॉन इस नाभिक के अंदर हैं तो 10 ही क्या होंगे, इस चारों इसके चारों ओर क्या होंगे बेटा? इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो कुल 10 इलेक्ट्रॉनों का और 10 प्रोटॉनों का जो चार्ज होगा एक दूसरे के बिल्कुल बराबर होगा, लेकिन नेचर में अलग अलग होगा। नेचर में क्या होगा? एक दूसरे के अलग अलग, यानी ये एक दूसरे के प्रभाव को निरस्त कर देंगे। बात समझ में आ रही है? यानी इसके अंदर अगर 10 प्रोटॉन्स मान लिए जाएं, ठीक है, तो 10 ही इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो 10 प्रोटॉनों का चार्ज और 10 इलेक्ट्रॉनों का चार्ज बिल्कुल बराबर होगा। बात समझ में आ रही है? लेकिन प्रोटॉन्स वाला वो प्लस का होगा, इलेक्ट्रॉन्स वाला वो माइनस का होगा, तो ये एक दूसरे के प्रभाव को ये नष्ट कर देंगे। यानी परमाणु पर जो नेट आवेश होगा वो क्या होगा बेटा? वो शून्य होगा, यानी परमाणु क्या होगा बेटा? उदासीन होगा, ठीक है। ये बात आपको यहाँ तक समझ में आई होगी, ठीक है।
तो अब देखिए, मैं अभी थोड़ी देर पहले आपको एक बात बता रहा था कि प्रत्येक पदार्थ असंख्य लाखों करोड़ों मिलियंस एटम से मिलकर के बना होता है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आई। अब देखिए, मैं दो एग्जाम्पल लूँगा आपके लिए, मैं दो वस्तुएं लेने जा रहा हूँ जिसके माध्यम से समझाऊंगा कि घर्षण द्वारा आवेशन किस प्रकार समझाया जाता है, किस प्रकार समझा जाता है। और एक बार मैं आपको बता चलूँ, अगर ध्यान से मेरे लेक्चर को देखेंगे बेटा तो लाइफ में इस टॉपिक के आप हीरो हो जाएंगे। चलिए देखते समझाता हूँ मैं आपको। तो ये तो बात थी, मैंने आपको बताया एटम से रिलेटेड, ठीक है। अब मैं दो वस्तुओं को लूँगा, दो वस्तुओं में से आप देखेंगे हम उनको किस प्रकार से चार्ज करेंगे, ठीक है। ध्यान से समझें। देखिए बच्चों, मान लीजिए मैं दो वस्तुएं ले रहा हूँ, एक वस्तु मेरे पास ये है, इसका शेप किसी टाइप का बना सकते हैं, इससे कोई मतलब नहीं है। मान लीजिए ए वस्तु है ये, और मान लीजिए मेरे पास एक ये बी वस्तु है, दो वस्तुएं हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब मैंने अभी बताया था आप लोगों को कि प्रत्येक वस्तु, ठीक है, असंख्य परमाणु से मिलकर बनी होती है, यानी इसके अंदर बहुत सारे एटम्स होंगे, इसके अंदर भी बहुत सारे एटम्स होंगे। मान लीजिए बी वस्तु है, ठीक है, बहुत सारे एटम इसके अंदर भी होंगे, बहुत सारे एटम इसके अंदर भी होंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब एटम में क्या होता है, एटम के बीच में क्या होता है, नाभिक होता है, और नाभिक में क्या होते हैं, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। तो प्रोटॉन पर तो चार्ज होता है लेकिन न्यूट्रॉन्स पर कोई चार्ज नहीं होता है। तो यहाँ पे जो मैं दिखाने का प्रयास करूंगा, ठीक है, प्रोटॉन्स को दिखाने का प्रयास करूंगा। प्रोटॉन्स का मतलब हम प्लस को दिखाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि एक प्रोटॉन पर जो बेटा चार्ज होता है वो प्लस का होता है। क्या होता है बेटा, प्लस का होता है। और एक इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है बेटा क्या होता है, माइनस का होता है। उम्मीद है कि मेरा तो आपको समझ में आ रही होगी, ठीक है। कितनी क्वांटिटी होती है मैंने अभी आपको बताई थी, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस के नाइनटीन कूलम, ठीक है। प्रोटॉन के लिए पॉजिटिव होता है, इलेक्ट्रॉन के लिए नेगेटिव होता है, ठीक है। अच्छा, तो देखिए स्टैंड, तो अभी हमने देखा कि एटम के अंदर तीन प्रकार के पार्टिकल होते हैं। एटम के अंदर, है ना, नाभिक के अंदर, नाभिक के अंदर तो दो प्रकार के पार्टिकल होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स, ठीक है। लेकिन एटम की बात कर रहा हूँ तो एटम के अंदर क्या होता है, प्रोटॉन्स भी होता है, न्यूट्रॉन्स भी होता है और इलेक्ट्रॉन्स भी होता है। जबकि न्यूट्रॉन्स पर तो कोई चार्ज होता नहीं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर चार्ज होता है, ठीक है। तो उसी चार्ज को मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। ये प्लस का मतलब है प्रोटॉन, माइनस का मतलब है इलेक्ट्रॉन, ठीक है स्टैंड। प्लस का मतलब proton, electron, proton, electron, proton, electron, ठीक है, प्रोटॉन और ये इलेक्ट्रॉन, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये है कि इसके अंदर जितने प्लस हैं, जितने इसके अंदर प्लस हैं उतने ही इसके अंदर क्या है, माइनस है। यानी इस वस्तु पर नेट चार्ज क्या है, शून्य है। इस वस्तु पर नेट चार्ज क्या है, शून्य, यानी ये वस्तु उदासीन है। बात समझ में आ रही है। इसी प्रकार मैं इधर बनाने का प्रयास करता हूँ, मान लीजिए plus minus plus minus plus minus, ठीक है, प्लस माइनस, ठीक है, और मैं अच्छे से बना देता हूँ, प्लस माइनस प्लस माइनस, ठीक है। तो ध्यान से देखो बच्चों, इसके अंदर जितने प्लस हैं उतने इसके अंदर माइनस हैं, यानी ये भी वस्तु कैसी उदासीन है, ठीक है। प्लस का मतलब प्रोटॉन से है और माइनस का मतलब इलेक्ट्रॉन से है, यानी दोनों वस्तुओं के अंदर क्या है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स क्या बेटा आपस में बराबर हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो यानी इस वस्तु पे भी कोई नेट चार्ज नहीं है, नेट चार्ज शून्य है, इस पे भी नेट चार्ज क्या बेटा शून्य है। लेकिन घर्षण का मतलब क्या होता है, घर्षण, बात को समझें, घर्षण, घर्षण होता है बेटा किसी चीज पर रगड़ना, किसी चीज को आपस में रगड़ना। बात समझ में आ रही है। जैसे मैंने अपने मार्कर को अपनी शर्ट से रगड़ दिया, ठीक है, तो इसको बोलते हैं बेटा घर्षण। उम्मीद है कि बात आपको समझ में आ रही होगी। ठीक है, देखिए अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं इन दोनों वस्तुओं को आपस में रगड़ने वाला हूँ, आपस में करने वाला हूँ बेटा, रगड़ने वाला हूँ। जब मैं इनको आपस में बेटा रगड़ूंगा, ठीक है, तो होगा क्या बेटा, नेचुरली ऐसा होगा कि किसी एक वस्तु से इलेक्ट्रॉन दूसरी वस्तु में एंट्री कर जाएंगे। बात को समझो, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यहीं पर समझने की बात है। जब हम दो पदार्थों को आपस में रगड़ते हैं बेटा, तो किसी एक पदार्थ से इलेक्ट्रॉन किसी दूसरे पदार्थ पर स्थानांतरित हो जाते हैं। ठीक है, और एक बार मैं बताता चलूँ और थोड़ी बारीकी में जाऊँ तो उस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, ठीक है, यानी उस वस्तु एटम से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, उसकी कक्षा से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे जो नाभिक के साथ लूजली बॉन्डेड होगा, यानी जिस पर नाभिक का जो फोर्स है बहुत कम लग रहा होगा। ठीक है, तो ये तो और केमिस्ट्री की बात में पहुंच गया, लेकिन मैं आपको बता दिया कि उस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकल सकते हैं जो नाभिक के साथ बिल्कुल लूजली बॉन्डेड होंगे, यानी ज़्यादा पावरफुल, ज़्यादा शक्तिशाली बंध से नहीं बंधे हुए होंगे स्टूडेंट। ठीक है, अच्छा, तो फिर भी मैं जो बताने का प्रयास करता हूँ उसको समझें। ठीक है, वो तो केमिस्ट्री की बात मैंने आपको बताई। देखिए जब मैं इन दोनों वस्तुओं को आपस में रगड़ूंगा, ठीक है, तो किसी एक वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकल कर दूसरी वस्तु में एंट्री कर जाएंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो मान लीजिए इस वस्तु से आप ये जो प्लस माइनस देख रहे हैं ये, ठीक है, ये माइनस लेकर के इसके अंदर एंट्री कर गया, बात समझ में आ रही है। ये एटम यहाँ पर आ गया, सॉरी इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर आ गया, माइनस आ गया, माइनस का मतलब क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन्स आ गया। अब तो आप लोग सोच रहे होंगे प्लस क्यों नहीं आया। देखिए बेटा, मैंने आपको ये बताया कि एटम के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर क्या होते हैं, प्रोटॉन्स होते हैं, यानी प्रोटॉन्स होते हैं और न्यूट्रॉन्स होते हैं, और इलेक्ट्रॉन इस नाभिक के चारों चक्कर लगाते रहते हैं, जिससे वो निगेटिव चार्ज होता है और प्रोटॉन पर क्या होता है बेटा, पॉजिटिव चार्ज होता है। ठीक है, तो देखिए प्रोटॉन कभी नाभिक से बाहर नहीं निकलता है, प्रोटॉन कभी भी न्यूक्लियस से बाहर नहीं निकलता है। बात समझ में आ रही है, पहली बात तो ये, ठीक है। दूसरी बात ये कि प्रोटॉन जो होता है इलेक्ट्रॉन की तुलना में बहुत भारी होता है। बात समझ में आ रही है, यानी कहने का मतलब ये था कि यहाँ से प्लस नहीं जाएगा, कौन जाएगा, माइनस जाएगा। माइनस का मतलब इलेक्ट्रॉन निकल कर जा सकता है क्योंकि वो हल्का होता है। क्या होता है बेटा, वो हल्का होता है। बात समझ में आ रही है। अगर मैंने मान लीजिए कि दो बंदे मेरे पास हैं, एक बंदा बहुत मोटा था जी और दूसरा बंदा मेरी तरह पतला दुबला, ठीक है, वहाँ रेस लगाने के लिए कहा जाए तो कौन जल्दी दौड़ जाएगा, पतला वाला इंसान दौड़ जाएगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है। तो यानी जो हल्का होगा वही यहाँ पे मूव करेगा, यहीं चलेगा, जो भारी होगा मूव नहीं करेगा, यानी यहाँ से प्रोटॉन गति नहीं करेगा, इलेक्ट्रॉन गति करेगा। ठीक है, तो मैंने आपको बताया कि इस वस्तु ए से एक इलेक्ट्रॉन निकल करके इधर आ गया, तो जब ये इलेक्ट्रॉन निकल के इधर आ गया, स्टूडेंट बात को समझें, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये आ गया, तो आपने देखा कि देखिए बच्चों, हुआ ये कि इसके अंदर कितने प्लस थे पहले, एक दो तीन चार पाँच प्लस थे, ठीक है, अभी भी पाँच प्लस हैं, लेकिन माइनस कितने थे, माइनस भी कितने थे, एक दो तीन चार, अब कितने माइनस है, चार माइनस हैं, ठीक है, और प्लस कितने, पाँच हैं। बात को समझें, अब इस स्थिति में एक दो तीन चार पाँच, पाँच प्लस हैं, लेकिन माइनस कितने बेटा, माइनस एक दो तीन चार, चार माइनस है। इसका मतलब है कि इधर एक प्लस हो गया, इधर एक प्लस ज़्यादा है, इधर एक प्लस ज़्यादा है, तो वो मैंने बेटा ऐसे लिख दिया, ठीक है, ये लिख दिया, ठीक है। अच्छा, अब इसमें देख लीजिए, पहले इसमें कितने प्लस थे, एक दो तीन चार पाँच प्लस थे और पाँच ही माइनस थे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच ही माइनस थे। लेकिन अब माइनस कितने, इसको भी अगर जुड़ाएं, क्योंकि एक माइनस इसके अंदर से इधर को आ गया, एक माइनस इधर का आने मतलब ए से एक इलेक्ट्रॉन निकल के इधर आ गया, यानी वस्तु ए से एक इलेक्ट्रॉन निकल करके वस्तु बी में एंट्री कर गया। बात समझ में आ रही मेरी, ठीक है। तो अब इधर माइनस कितने हो जाएंगे, छः, एक दो तीन चार पाँच छः, तो माइनस कितने हो गए, छः हो गए, और प्लस कितने, पाँच, एक दो तीन चार, प्लस कितने पाँच और माइनस कितने छः, तो यानी इधर एक माइनस ज़्यादा हो गया, इधर एक माइनस ज़्यादा हो गया। बात समझ में आई मेरी बात आपको? तो बेटा अब ये दोनों वस्तुएं, अब ये दोनों वस्तुएं क्या हो गई, आवेशित हो गई। कैसे आवेशित हो गई, ये वाली वस्तु क्या हो गई, धनावेशित हो गई क्योंकि इस पर प्लस चार्ज ज़्यादा हो गया। ये वस्तु ऋणावेशित हो गई क्योंकि इसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक संख्या ज़्यादा हो गई। बात समझ में आ रही? कहने का मतलब मेरा ये है, जब दोनों वस्तु, दो वस्तुओं को, यही डेफिनेशन है जो लिखी हुई है, जब दो वस्तुओं को आपस में रगड़ते हैं बेटा तो किसी एक वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकल करके दूसरी वस्तु में एंट्री कर जाते हैं, और जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वो वस्तु धनावेशित हो जाती है, और जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन, जिस वस्तु में इलेक्ट्रॉन एंट्री करते हैं वो वस्तु इलेक्ट्रॉन क्या होती है, ऋणावेशित हो जाती है। उम्मीद करता हूँ मेरी बात आपको समझ में आई होगी। यानी धनावेशित वस्तु पर हमेशा इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है, जैसे कि आप देख रहे हैं इसके अंदर पाँच प्लस है और चार माइनस रह गए, ठीक है। धनावेशित वस्तु पर हमेशा इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है, ठीक है, जबकि ऋणावेशित वस्तु पर हमेशा इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है। यानी ऋणावेशित वस्तु के अंदर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं, क्योंकि आपने देखा इसके अंदर छः माइनस है और पाँच प्लस है, तो एक प्लस माइनस ज़्यादा है, और समय छः माइनस और पाँच प्लस, ठीक है, तो एक माइनस ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा था कि ऋणावेशित वस्तु पर हमेशा इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होती है और धनावेशित वस्तु पर हमेशा इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है, ठीक है। उम्मीद है कि मेरी बात आपको समझ में आई होगी। तो आप दोनों वस्तुएं क्या हो गई बेटा, ये चार्ज हो गई, और इसी को कहा जाता है बेटा घर्षण द्वारा आवेशन। चलिए अब देखिए, आप लोगों को बताता चलूँ, अगर आप कॉपी पेन लेकर के बैठे हैं तो अच्छी बात है, मेरे साथ साथ बेटा ऐसी नोट्स बनाइए, बिल्कुल ए टू जेड इसमें पूरी फिजिक्स का एन सी आर टी ट्वेल्थ का पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ा जाएगा, चाहे आपको न्यूमेरिकल्स हो, चाहे आपको आर्टिकल्स हो, चाहे आपको कोई थ्योरिकल्स या कुछ भी हो, एक्स वाई जेड, ठीक है। तो मेरे साथ नोट्स बना जरूर बनाते रहें। मैं आपको हर वीडियो में एक बात के लिए रिकमेंड कर रहा हूँ बार बार कि बेटा मेरे साथ अपना नोट्स जरूर बनाएं, ठीक है। तो देखिए क्या है, डेफिनेशन पढ़ते हैं। यदि किन्हीं दो उपयुक्त पदार्थों को, जैसे कि मैंने ए और बी लिए, ठीक है, को अनुकूल परिस्थितियों में परस्पर रगड़ा जाता है तो, जैसे कि मैंने आपको बताया, उनके बीच इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के कारण, जैसे मैंने बताया कि एक इलेक्ट्रॉन निकल करके इधर आ गया, ठीक है, स्थानांतरण के कारण दोनों वस्तुएं आवेशित हो जाती हैं, दोनों वस्तुएं आवेशित हो जाती हैं। देखिए जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन से निकल गया तो ये प्लस चार्ज हो गया, इसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गए तो ये माइनस चार्ज हो गया। बात समझ में आ रही है? तो वस्तुएं आवेशित हो जाती हैं। देखिए अब सुने, जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, जैसे ऐसे निकल के निकल के गया अंदर को, जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं वह इलेक्ट्रॉन की कमी के कारण, क्योंकि इससे इलेक्ट्रॉन निकल गया तो इसमें इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, कमी के कारण धनावेशित हो जाती है। जैसे अब ये धनावेशित तो है, ये वस्तु कैसी है, धनावेशित है। और जिस वस्तु में इलेक्ट्रॉन प्रवेश करता है, यानी इसके अंदर बी के अंदर प्रवेश करा करता, वह इलेक्ट्रॉनों की अधिकता के कारण, क्योंकि अधिक तो होगा इसके अंदर छह प्रोटॉन, छह इलेक्ट्रॉन से हो गए, पांच प्रोटॉन रह गए, बात समझ में आ रही है। तो वह वस्तु इलेक्ट्रॉनों की अधिकता के कारण ऋणावेशित हो जाती है। तो सारा कुछ वही है जो मैंने आपको भी बताया, यानी दो वस्तुओं को आपस में रगड़ेंगे, रगड़ने पे क्या होगा कि एक वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, दूसरी में एंट्री कर जाएंगे। जिस वस्तु से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे वो इलेक्ट्रॉनों की कमी के कारण धनावेशित हो जाएगी, और जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन एंट्री करेंगे वो इलेक्ट्रॉनों की अधिकता के कारण ऋणावेशित हो जाएगी। तो इस बात को हमेशा याद रखना, जिस वस्तु पर धनावेश होगा उस पर इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, और जिस वस्तु पर ऋण आवेश होगा उस पर हमेशा इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगी। इस पे इस टाइप के आपके न्यूमेरिकल एनसीईआरटी में कई सवाल हैं और इस टाइप से पूछे भी गए हैं, ठीक है। तो उम्मीद रखना, उम्मीद करता हूँ मेरी बात आपको समझ में आ चुकी होगी, ठीक है। अब बात करेंगे बेटा दूसरी विधि की। देखिए दूसरी विधि क्या है, चालन द्वारा आवेशन। चालन द्वारा आवेशन, देखिए इसमें क्या होता है, बात को मैं बिल्कुल अच्छे से समझाना चाहूँगा। देखिए चालन द्वारा आवेशन ये होता है, देखिए एक आवेशित वस्तु होती है, एक आवेशित वस्तु होती है और एक अनावेशित वस्तु होती है, जिस पर कोई चार्ज नहीं होता है, ठीक है। जब आवेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु से हम स्पर्श कराते हैं, यानी टच कराते हैं, तो अनावेशित वस्तु पर भी सेम आवेश, यानी अनावेशित वस्तु पर भी सेम आवेश उत्पन्न हो जाता है, यानी उसी आवेश से वो चार्ज हो जाती है। देखिए आपको ऐसा देखने में समझ में साथ नहीं आ रहा हो, लेकिन मैं आपको मैं स्क्रीन पर दिखाऊंगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए अब मैं इसको, जो मैंने डायग्राम ये बनाया था इसको मैं केवल रब कर रहा हूँ ताकि मैं चालन द्वारा आवेशन आपको अच्छे से समझा सकूँ। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए बिल्कुल अच्छे तरीके से बच्चों, ठीक है। ऐसे ही नोट्स बनाएंगे और पूरी किताब को बहुत आराम से पढ़ेंगे बच्चों, ठीक है। चलिए मैं इसको रब कर रहा हूँ। देखिए अब हम पढ़ेंगे चालन द्वारा आवेशन क्या होता है। देखिए मैंने आपको बताया कि चालन द्वारा आवेशन बेटा यह होता है कि एक वस्तु होती है आवेशित और एक वस्तु होती है अनावेशित। तो अनावेशित को हमें आवेशित करना, यही तो हम पढ़ने जा रहे हैं। आज का लेक्चर हमारा यही तो है कि किसी अनावेशित वस्तु को आवेशित कैसे करें, अर्थात अनचार्ज बॉडी को चार्ज कैसे करें, ठीक है। तो देखिए कैसे करेंगे यहाँ पे। देखिए मान लीजिए बेटा कि आपके पास ये कोई वस्तु है, ठीक है, अब अनचार्ज है, अनचार्ज का मतलब अनावेशित का मतलब यहाँ पे एक शब्द आएगा अनावेशित। ये देखिए अनावेशित, अनावेशित का मतलब ये है कि उसके अंदर न धन आवेश है न ऋण आवेश है। बात समझ आ रही है? यानी धनावेश और ऋणावेश ठीक बराबर हैं ना। बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज जाते हैं, यानी इसमें नेट चार्ज शून्य है, इसके अंदर प्लस भी है माइनस भी है, बात समझ आ रही है? लेकिन जो नेट चार्ज है वो शून्य है, ठीक है। तो plus minus plus minus plus minus plus minus, ठीक है, प्लस माइनस, ठीक है, वो प्लस और ये माइनस। उम्मीद करता हूँ मेरी बात आपको समझ आई। ये कोई अनावेशित वस्तु है, कैसी वस्तु है बेटा ये आपकी अनावेशित वस्तु। चलो मैं इधर से समझा देता हूँ। ये क्या बेटा आपकी अनावेशित वस्तु है। मैंने क्यों कहा है ऐसा? आप कहोगे इसके अंदर तो आवेश है, लेकिन बेटा इसके अंदर जितना प्लस है उतना ही क्या है माइनस है, यानी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स आपस में बराबर हैं, ठीक है, और ये एक दूसरे के प्रभाव को यानी एक प्लस दूसरे माइनस को खा जाएगा। आप समझ रहे मेरी बात को, ठीक है। तो यानी ये वस्तु क्या पूर्ण रूप से उदासीन है। अब हम क्या करते हैं बेटा, इसके पास कोई चार्ज वस्तु लेकर आते हैं, चार्ज है ना, चार्ज वस्तु यानी जिसके अंदर चार्ज हो, यानी करंट हो, इसके अंदर आवेश हो। तो मान लीजिए मैं कोई ये छड़ लेकर के आया, ये ध्यान से समझे बच्चों, ध्यान से, बहुत अच्छा टॉपिक रहेगा ये। ये कोई मैं छड़ लेकर के आया और ये निगेटिवली चार्जेड है, निगेटिवली चार्ज यानी इसके अंदर क्या है, बहुत सारे असंख्य मात्रा में क्या है इलेक्ट्रॉन्स हैं, क्या है बेटा इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। बात समझ में आई मेरी आपको? देखिए ध्यान से समझे, ये कोई क्या है, एक ऋणावेशित छड़ है, ऋणावेशित छड़ यानी ये चार्ज है और ये क्या अनचार्ज है। अब मैंने क्या कर दिया, टच करा दिया इसको, क्या कर दिया बेटा इसको मैंने टच करा दिया। जब मैंने इसको ऐसे टच कराया, अब जानते हैं कि इसके अंदर टोटली इलेक्ट्रॉन है, टोटली इलेक्ट्रॉन है, यानी सारे ही माइनस आवेश है। तो हम जानते हैं बेटा कि समान आवेश, समान आवेश हमेशा एक दूसरे को क्या करते हैं बेटा, प्रतिकर्षित करते हैं, यानी इसके अंदर लाखों करोड़ों मिलियंस इलेक्ट्रॉन्स हैं, बात समझ में आ रही है। तो वो इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को रिपेल कर रहे होंगे, धक्का लगा रहे होंगे, धक्का लगा रहे होंगे, लेकिन ये इसको चलने का इनको जगह नहीं मिल रही थी, स्पेस नहीं मिल रहा था, लेकिन अब वो उससे टच हो गई, यानी ये कोई धातु है तो धातु पर तो करंट आ सकता है, इलेक्ट्रॉन चल सकता है बेटा, बात समझ में आ रही है। तो जैसे ही इसको हम इसे टच कराएंगे तो इलेक्ट्रॉन को एक दूसरे पीछे से धक्का लगा रहे हैं, चलो चलो चलो, बात समझ में, यानी इनमें क्या लग रहा है, इन सारे इलेक्ट्रॉन में प्रतिकर्षण बल लग रहा है, एक दूसरे को धकेलना है ये, बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो कुछ इलेक्ट्रॉन क्या होंगे इसके अंदर एंट्री कर जाएंगे। मान लीजिए ये इलेक्ट्रॉन एंट्री कर गया, ये इलेक्ट्रॉन एंट्री कर गया, ये इलेक्ट्रॉन एंट्री कर गया, कुल मिलाकर मान लीजिए मैंने तीन इलेक्ट्रॉन इसके अंदर एंट्री करा दिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ध्यान से कि अब क्या इसके अंदर चार्ज बराबर रह गया, नहीं रह गया। प्लस को गिनते देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः, प्लस कितने छः, माइनस को गिनिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, बात समझ में आ रही है, क्योंकि इससे तीन इलेक्ट्रॉन इसके अंदर आ गए ना, तीन माइनस जब इसके अंदर को आएंगे तो तीन इधर माइनस हो जाएगा, यानी ट्रिपल माइनस आएगा इस पर, क्या आएगा ट्रिपल माइनस, जिसको हम थ्री माइनस भी लिख सकते हैं बेटा, बात समझ में आ रही है। तो कहने का मतलब मेरा ये था बेटा कि देखिए हमने क्या किया, एक अनावेशित धातु से यानी वस्तु से, ठीक है, हमने किसी आवेशित, और ये वस्तु कैसी है, ये आवेशित है, कैसी है, ऋणावेशित है, इसको याद रखना, ऋणावेशित ठीक है, ये ऋणावेशित छड़ है, ठीक है, जिस पर ऋण आवेश है, ये चार्ज है, ये अनचार्ज थी, हमने इसको चार्ज करा इसके माध्यम से। जब हमने इसको इसे टच कराया बेटा तो इस छड़ के कुछ इलेक्ट्रॉन निकल कर कहाँ गए, इस धातु के अंदर प्रवेश कर गए। यानी तीन इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गए, तीन प्लस से, प्लस से तीन ज़्यादा हो गए माइनस, तो उस पर ट्रिपल माइनस आ गया। और यही वस्तु, ये क्या हो गया, अब ये वस्तु भी क्या हो गई बेटा, धना सॉरी ऋणावेशित हो गई। तो मैंने ये तो कराया था कि जब हम किसी आवेशित वस्तु को किसी अनावेशित वस्तु से टच कराते हैं तो अनावेशित वस्तु भी उसी प्रकार के आवेश से चार्ज हो जाती है जैसी छड़ उसको टच कराई जाती है। ठीक है, तो हमने इसको ऋणावेशित छड़ टच कराई थी और उसमें भी ऋणावेशी आ गया, आ गया आवेश। ठीक है, तो देखिए मैंने क्या लिखा, देखो इसको पढ़ते हैं। देखिए चालन द्वारा आवेशन क्या है, जब किसी आवेशित चालक को, देखिए आवेशित चालक है, ये आवेशित चालक है, यानी कौन सा आवेश है, इसमें ऋणावेश है। ठीक है, आवेशित चालक को अनावेशित चालक से स्पर्श कराते हैं। ये क्या था आपका अनावेशित चालक था जो सर्कल के टाइप में देख रहे हैं। ठीक है, कि अनावेशित इसलिए था कि इसके अंदर प्लस और माइनस आपस में बराबर थे। ठीक है, स्पर्श कराते हैं तो अनावेशित चालक पर भी उसी प्रकृति का आवेश उत्पन्न हो जाता है। देखिए ये इस पर कैसा आवेश था, इस पर ऋणावेश था, तो अब इस पर कैसा आवेश हो गया, ऋणावेश हो गया इस पर भी। बात समझ में आ रही है, यानी इसके अंदर, इसके अंदर तीन इलेक्ट्रॉन निकल के इसके अंदर एंट्री करके तो उधर ट्रिपल माइनस आ गया। तो इसको ऐसे चाहे थ्री बार, तीन बार माइनस लगा दीजिए, चाहे थ्री माइनस लगा दीजिए, बात एक ही है। तो यानी जैसे ये, जैसे इस पर चार्ज था वैसे ही चार्ज किस पे, इस पे चार्ज है। बात समझ में आई? तो ये भी वस्तु अब चार्ज हो गई। ठीक है, चार्ज करने का मीनिंग बेटा ये है कि इस पर अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होगा प्रोटॉन से, यानी प्लस से माइनस ज़्यादा है इसके अंदर, जितने ज़्यादा है वो उसको ऊपर लिख दो, वही तो आवेश है, वही तो धना ऋणावेश है। बात समझ में आ रही है। और ये वस्तु भी ऋणावेशित थी तो वो वस्तु भी अब ऋणावेशित हो गई। तो इसी को कहा जाता है बेटा चालन द्वारा आवेशन। ठीक है, अब पढ़ेंगे बेटा प्रेरण द्वारा आवेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझें। प्रेरण द्वारा आवेशन क्या होता है, अब देखिए मैं इसको यहाँ से रब कर रहा हूँ। ठीक है, तो अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, ताकि मैं थोड़ा डायग्राम थोड़ा बड़ा बनाऊंगा तो मुझे ये चालन द्वारा आवेशन इसको भी मुझे रब करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ। चलिए साफ करते हैं। ठीक है, चलिए देखिए चालन अब पढ़ेंगे हम प्रेरण द्वारा आवेशन। प्रेरण द्वारा आवेशन बेटा ये होता है, देखिए इसमें हम धातु के दो गोले लेते हैं। कितने गोले लेते हैं बेटा, दो गोले लेते हैं। ठीक है, और दोनों गोले कैसे होते हैं बेटा, वो उदासीन होते हैं। कैसे होते हैं बेटा, उदासीन होते हैं। ठीक है, पहले हम इसका एक्सपेरिमेंट दिखाएंगे, उसके बाद हम इसके डेफिनेशन को पढ़ेंगे। डेफिनेशन तो आप भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इसको एक्सपेरिमेंट को देखना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, ठीक, देखो मान लीजिए बेटा आपके पास एक गोला ये है और एक गोला ये है। ठीक है, दो गोले आपके पास होंगे, टच हैं। मान लीजिए ये किसी स्टैंड पर रखे हुए हैं, किसी स्टैंड पर ये गोले बेटा आपके रखे हुए हैं। ठीक है, ये देखिए, और दोनों क्या है बेटा, अनावेशित हैं, इसके अंदर कोई भी चार्ज नहीं है। कोई भी चार्ज नहीं का मतलब बेटा ये है कि इसके अंदर जितना प्लस है उतना ही माइनस है, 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 ठीक है। ऐसे इसके अंदर जितना प्लस उतना माइनस, जितना प्लस उतना माइनस, जितना प्लस उतना माइनस, जितना प्लस उतना माइनस। मैं थोड़ा अच्छे से लिख देता हूँ, प्लस माइनस प्लस माइनस, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि इसके अंदर भी चार प्लस हैं चार माइनस, इसके अंदर भी चार प्लस चार माइनस। तो जब दोनों इसमें भी चार एक दूसरे के, देखो चार प्लस है चार माइनस, एक दूसरे को काटेंगे बिल्कुल जीरो हो गया, चार प्लस चार माइनस एक दूसरे को काटेंगे बिल्कुल जीरो हो गया। यानी दोनों क्या है, ये अनावेशित गोले हैं। क्या बेटा, अनावेशित। और हमें करना क्या है, इसको आवेशित, हमें ये तो पढ़ना, आवेशन की विधि तो पढ़ना है, हमें इनको आवेशित करना है गोलों को, तो कैसे करेंगे। तो इस तो इसका फर्स्ट केस है बेटा, क्या कौन सा केस है, फर्स्ट केस। अब सेकंड केस में हम बेटा क्या करेंगे, हम देखिए सेकंड केस बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बात को समझें। मैं इसी डायग्राम को फिर से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ दोबारा से, ये ध्यान से देखो, ठीक है। देखिए चार प्लस थे, आप चार पाँच कुछ भी बना सकते हैं ना, ये देखिए बेटा plus minus plus minus plus minus और प्लस माइनस। अब हम क्या करेंगे बेटा, हम इन गोलों के पास एक लेकर के आएंगे चार्ज वस्तु। क्या लेकर आएंगे बेटा, चार्ज वस्तु, जिसके अंदर क्या हो, करंट हो, ठीक है, यानी वो उस पर कोई ना कोई आवेश हो। चलिए, तो ये तो इसका पहला केस हो गया, ये तो इसका पहला केस हो गया, ये तो इसकी मूल अवस्था हमने इसकी दिखा दी कि हमने दो आवेश धातु के गोले लिए थे, इनको नाम ए और बी दे सकते हैं, इससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब हमने क्या किया, इसके सेकंड केस में, इसका जो दूसरा केस है, हम इनके पास कोई चार्ज वस्तु लेकर के आए। क्या लेकर आए, चार्ज वस्तु, है ना। चलिए पहले हम जो हम लेकर आए थे ऋणावेशित छड़ लेकर के आए थे, अब क्या हम धनावेशित बना लेते हैं। क्या बनाते हैं बेटा, धनावेशित छड़ बना लेते हैं। मान लीजिए ये कोई छड़ है, ठीक है, ये, और ये क्या बेटा पॉजिटिव चार्ज है, यानी इसके अंदर क्या धनावेश है, क्या बेटा धनावेश है, ठीक है। अब ध्यान से समझे बेटा, अब देखिए हम इसको टच नहीं कराते हैं, प्रेरण द्वारा आवेशन में हम छड़ को टच नहीं कराते हैं, लेकिन इससे पहले जो पढ़ा था हमने आपका चालन द्वारा आवेशन, उसमें हम इसको टच करा दिया था। तो जब हम इसको इस छड़ को इनके पास लेकर के आएंगे तो देखिए ये टोटल प्लस है, बस समझ आ रही है, इसके अंदर प्लस माइनस दोनों है, तो इन दोनों गोलों में यानी ये प्लस चार्ज है यानी प्लस क्यू है, और इसके अंदर इसका जो माइनस चार्ज है यानी इसका जस्ट अपोजिट जो है वो सारा चार्ज इस गोले की ओर को आ जाएगा। कहने का मतलब ये कि प्लस माइनस में आकर्षण होता है, यानी ये चीज़ मैं आपको काफ़ी दिन से पढ़ा भी रहा हूँ कि समान आवेश सदैव एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, लेकिन विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। यानी इन दोनों गोलों का जितना भी माइनस चार्ज है वो इस छड़ की ओर को आ जाएगा। कैसा आएगा देखिए समझ के हूँ मैं मैं इसका अगला डायग्राम बना रहा हूँ, ध्यान से समझें। देखिए फिर से वही गोला, फिर से वही गोला, ठीक है, आप अच्छे से बना सकते हैं ये, ठीक है। देखिए ये फिर से वही फॉर्म, गोला ए और गोला बी, देखिए किस प्रकार ये दोनों गोले चार्ज हो जाएंगे, अभी ध्यान से देखें ये। अब हमने क्या किया स्टैंड, देखिए अब देखिए यहाँ पे कौन सी छड़ लेकर के आए, पॉजिटिव, ये ऐसे रहने देंगे है ना, ये धनावेशित छड़ है कांच की, इस पर तो प्लस चार्ज है already, plus charge plus charge plus charge और ये प्लस चार्ज, ठीक है। अब मैंने बताया था कि इनके अंदर का जितना ऋण आवेश है वो इस ओर को आ जाएगा, यानी इस गोले की, यानी गोला जो ए वाला है आपका, क्या वाला ए वाला, और ये क्या आपका बी गोला है, तो सारा जो निगेटिव चार्ज है, क्योंकि टच है बेटा, क्योंकि करंट अगर दो लोहे की दो वस्तुएं आपस में टच हैं, लोहे की अगर दो वस्तुएं आपस में टच हैं, ठीक है, और किसी एक वस्तु में करंट आ रहा है तो दूसरी में भी करंट आएगा। बात समझ में आ रही है मेरी बात? यानी ये आपस में अगर टच हैं तो इनके इलेक्ट्रॉन निकल कर इधर को आ सकते हैं बहुत ईजिली बेटा। मान लीजिए वो ये आ गए, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अच्छा अब देखिए जो इसका जो अपोजिट चार्ज था वो तो इसकी ओर को आ गया, छड़ की ओर को आ गया, लेकिन जो इसके जैसा प्लस इसके अंदर है दोनों में, वो प्लस इसके प्रतिकर्षण के कारण क्या हो जाएगा, वो इधर आ जाएगा, ये सारा प्लस इधर आ गया। बात समझ में आ रही है? यानी कहने का मतलब मेरा ये है कि समान आवेशों में क्या हो गया, प्रतिकर्षण हो गया, और विपरीत आवेशों में क्या हो गया, आकर्षण हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे इसके नेक्स्ट केस में, अब हम इन गोलों को तो हटा लेंगे, इन गोलों को हम बेटा क्या करेंगे, दूर को हटाएंगे। तो कैसे हटाएंगे, मान लीजिए हमने इसको ये एक गोला ये है बेटा और एक गोला ये है, ठीक है, ये ठीक है, थोड़ा स्पेस कम है बोर्ड पर, यहाँ पे समझने की कोशिश करें ये, ठीक है। अभी याद रखें छड़ अभी भी पास में है, छड़ अभी, ये इसका अगला केस है, इसको मैं यहाँ पर अंडरलाइन करता हूँ, ये नेक्स्ट प्रोसेस है इसका, ठीक है। ये जो छड़ पहले से है वो अभी भी है छड़ इनके पास में, ठीक है बच्चों, ये प्लस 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 यानी पॉजिटिव छड़ है, ठीक है। थोड़ा जगह कम है इसलिए मुझे प्रॉब्लम हो रही है समझाने में, लेकिन आप समझ रहे होंगे मेरी बात को। देखिए तो क्या करेंगे, अभी हम क्या करा कि छड़ को पास रखते हुए हमने दोनों गोलों को थोड़ा दूर कर दिया, जैसे आप देख, आप देख रहे हैं तो दूर कर दिया, तो ये जो नेगेटिव चार्ज है वो ये रहेगा, ठीक है, और वो जो पॉजिटिव चार्ज है वो इधर रहेगा। बात समझ में आ रही है? यानी कहने का मतलब अभी भी आवेश रुका हुआ है, अभी भी आवेश रुका हुआ है स्टूडेंट, ठीक है। यानी इस जो नेगेटिव चार्ज है वो इसी कारण आकर्षण के कारण यहाँ पर रुका हुआ है, और जो प्लस चार्ज है वो प्रतिकर्षण के कारण वहां पर रुका हुआ है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ मेरी बात समझ। अब हम क्या करेंगे बेटा, अब इस छड़ की वजह से इसके बीच में जो आकर्षण बल लग रहा है और इन दोनों के बीच में जो प्रतिकर्षण बल लग रहा है वो खत्म हो जाएगा। जब मैं छड़ को हटाऊंगा तो इस गोले का जो ऋणावेश है वो इसके अंदर फैल जाएगा और जिसका धनावेश है वो इसके अंदर फैल जाएगा, ठीक है। क्या होने वाला है ध्यान से समझें, मैं यहाँ पे बना देता हूँ, देखिए बिल्कुल ये इसका दूसरा, ये तीसरा केस है, ये इसका चौथा केस है और अंतिम, और ये पांचवा केस बेटा मैं आपको इधर बना रहा हूँ। क्या है देखिए ध्यान से समझें, थोड़ा बड़ा सा करके दिखाई देते हैं, ये ये ठीक है।
ये तो इसका जो निगेटिवली चार्ज है वो टोटल इसके अंदर फैल जाएगा, ठीक है, ये, और इसका जो पॉजिटिव चार्ज है वो इसके ये अंदर फैल जाएगा। तो ये गोला क्या हो जाएगा बेटा आपका ऋणावेशित हो जाएगा और ये गोला क्या हो जाएगा बेटा आपका धनावेशित हो जाएगा। उम्मीद है कि मेरी बात आपको समझ में आई होगी, ठीक है। तो इसको बोलते हैं बेटा प्रेरण द्वारा आवेशन, ठीक है। दोनों गोले उदासीन थे, ए और बी उदासीन, अब ये ए जो है ये आपका ऋणावेशित हो गया और बी आपका कैसा हो गया बेटा धनावेशित हो गया। यानी यहाँ पे दोनों गोलों को छू सकते हैं आराम से, लेकिन यहाँ पे नहीं छू सकते, यहाँ पे इनमें करंट है, यहाँ पे इनमें करंट अभी चार्ज हो चुके हैं बेटा, यानी आपको झटका लगेगा इसको छूओगे तो। बात समझ में आई मेरी बात को? तो यही कहा है किसी आवेशित वस्तु को, जैसे ये आवेशित वस्तु आप देख रहे हैं, किसी अनावेशित वस्तु के निकट, अनावेशित वस्तु जैसे ये दो गोले थे है ना, निकट रखने पर अनावेशित वस्तु में आवेश के पुनर्वितरण, पुनर्वितरण का मतलब ये आवेश इधर को ट्रांसफर जो हुआ, माइनस इधर आ गया प्लस उधर आ गया, ठीक है, के कारण उसके निकटतम पृष्ठ पर विपरीत प्रकृति का आवेश, यानी प्लस का उल्टा क्या आ गया, जस्ट माइनस आ गया है ना, विपरीत प्रकृति का आवेश उत्पन्न होने की क्रिया प्रेरण द्वारा आवेशन कहलाती है बेटा। तो यही आज का टॉपिक था बेटा, उम्मीद करता हूँ कि ये आपको अच्छे समझ में आया होगा, ठीक है। और ये फाइव, इसका पांचवा कैसे बेटा, इसको इस तरीके से आप अपने नोट्स में बना करके आए। काफ़ी बार ये एग्जाम में पूछा भी गया बेटा प्रेरण द्वारा आवेशन, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि मेरी बात आपको समझ, अच्छे समझ में आई होगी बेटा। और वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप लोगों से मेरा विशेष रिक्वेस्ट है बेटा कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए। अगर आप 12th क्लास के विद्यार्थी हैं और A to Z N C E R T syllabus पढ़ना चाहते हैं बेटा तो, अ, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। एक बार लास्ट में एक बार फिर कहता जा रहा हूँ कि वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।